नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक पर खोच खबर का एकरम संसत का मानसून सत्र शुरू होते ही देश भर में मानों अच्छे दिनों की बारिश होने लगी है दो साल पहले तक देश के प्रधान मंत्री नरेन मोदी उनका यह भाशन उस समय कितना देखा गया यह तो पता नहीं लेकिन इस समय जबरदस्त वाइरल है लोग पानी पी पी कर इसे देख रहे हैं और दुआई दे रहे हैं कि मोदी जी दो साल पहले आपने जनता जनारदन को कहा था कि दूद, दही, पनीर जरूरी चीजों को GST से बाहर रख कर कितना देश का फाइदा उन्होंने किया और आज की तारीख में आटा, चावल, मैदा, सूजी, पोहा, दही, चाच यानि हमारे आपके जीवन की बहुत जरूरी चीजें सब के उपर GST की गाज गिर गई है अब आप देखिए 2019 का यह वीडियो यहां तक की पहले गेहूं, चावल, दही, लच्छी, चाच इस पर भी टैक्स लगता था आज यह सब GST के बाद टैक्स फ्री हो गए दोस्तों, एक बात बहुत साफ हो गई है कि जिस तरह से मोधी सरकार ने GST की परिधी में तमाम जरूरी चीजों को हमारे आपके जीवन की छोटी बड़ी तमाम चीजों को शामिल किया है इसने आम भारती नागरिक का जीना और ज़्यादा मुहाल कर दिया है यहां ध्यान देने की बात यह है कि इस बार जो पांच फीसदी GST की गाज गिरी है यह गाज उन उत्पादों पर है जो नॉन ब्रैंडेड रहे हैं यानि आटा, चावल, मैदा, सूजी यह तमाम चीजें जो आप जो गरीब तपका खुले में खरीटता था जो कंपनियों वाले नहीं थे, ब्रैंड वाले नहीं थे, उन पर भी आज की तारीख से GST को लागू कर दिया गया है और यहां पर यह जो सरकार का कदम है, इसके पीछे निश्चित तौर पर एक बड़ा शड़ियंत यह दिखाई दे रहा है कि वे तमाम लोग जो कंपनी की शरण में नहीं गए थे, जो दिहाडी मजदूर हैं, जो मध्यमवर्ग, निम्न मध्यमवर्ग के लोग हैं, जो रोज खरीटते हैं, रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं, उन सब के उपर महंगाई की मार सीधे पड़ेगी यह जो पांच फीसिदी बढ़ाया गया है इसके खिलाफ, तमिलाडू में जो राइस मिल मालिकों ने राज जिबयापी हर्ताल रखी है, अलग-अलग जगों से आवाज आना शुरू हो रही है, और यहां ढूलिये नहीं, खैर आप भी नहीं भूल सकते और हम भी नहीं उससे पहले ही भारतिय नागरिक तराही-तराही कर रहा है, और सरकार के इस कदम से रोटी दाल तक मुहाल हो जाएगी, और हो जाएगी कहना सही नहीं क्योंकि यह पहले ही हो चुकी है, जिस तरह से आटा और चावल महंगा हुआ है, जिन्दा रहने के बुनियादी समान महं होंगे, वह बेहद चिंता का विशह है, मिसाल के तौर पर देखिए, जो 25 किलो तक का चावल, जो बेसिक चावल है, वह महंगा हुआ, 200 से लेकर 300 रुपे, 20 किलो आटे की कीमत पर बढ़ोतरी, कम से कम 60-70 रुपे बढ़ी है, गाउं देहात का जो रेट है, उसके हिसाब से और मोदी जी, आपने मानसूं सत्र शुरू होने में बिलकुल सही फरवाया, आपने सही कहा, कि यह बहुत महतपूर कालखंड है, और आपने बात की, आने वाले 25 सालों की, 25 सालों की यात्रा कैसे रहेगी, कितनी तेजी गती से देश को आप बढ़ाएंगे, उसके लिए क् संकल्प लेंगे, बात सही है, आज की तारीख में, जब आजादी का 75 साल मनाया जा रहा है, उस समय देश कितना रसातल में जा रहा है, डॉलर, डॉलर की दुनिया में, रुपिया कहां डुकी खा रहा है, हमारा फॉरिन रिजर्व, कितनी तेजी से खतम हो रहा है, की गिंती ही छोड़ दी है, क्योंकि बहुत से बेरोजगारों ने नौकरी की आस तक छोड़ दी है, हर लिहास से यह कालखंड वाकई अभूतपूर्व है, ऐसा न कभी देखा गया, और शायद हर नागरिक यह भी सोचेगा, कि ऐसा दौर, जहां पर आटा, चावल, दाल, चीजें, वह सब हमारी थाली से गायब होने लगें, ऐसा कालखंड भारत, भारत के नागरिक नहीं देखें, तो अच्छा है, इस पूरे घटना क्रम का बहुत सीधा सीधा रिष्टा रेवडी बाटने से है, जी हां वही रेवडी बाटना जिसका जिक्र प्रधानमंत्री नरेन मोदी अपने भाशण में कर रहे थे, उन्होंने बहुत चंता जाहिर की, उन्होंने कहा कि देश से रेवडी बाटने का कल्चर खतम होना चाहिए, वाकई मोदी जी बात तो सही है, लेकिन बस दिक्कत नजरिये की है, आपके चश्मे से यह रेवडियां सिर्फ उन ल पंदीदा कंपनियों या कार्पोरेट को जो छूट देते हैं, तब आपको यह रेवडी कल्चर नहीं दिखाई देता, आप दरसल हमारी गाड़ी कमाई, उन पर खर्च कर रहे हैं, लुटा रहे हैं, तमाम लोग भाग रहे हैं, और यही आपकी नीती 2014 से लेकर अब तक र हुआ है, उसमें भारत ने कमाल की प्रगती की है, अब आप देखिए जो ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है, इसमें साफ जाहिर दिखाई दे रहा है, कि जो क्रोनी कैपलिजम है, उसका फल किन लोगों को मिल रहा है, यह व्रधी भारत में 29% से बढ़कर 43% हो गई है, औ और यह कौन लोग है, यह कहना जरूरी नहीं, क्योंकि देश का बच्चा-बच्चा, अमबानी, अडानी की ग्रोथ रेट से बहुत गहरा प्रभावित है, और महरबानियों की बोचहार खम नहीं है, मिसाल के तौर पर देखिए कि 2019 में मुदी सरकार ने जो कॉर्परेट ट करोड का नुकसान हुआ, यह नुकसान हमारी आपकी अपनी जेप को हुआ, और फायदा उन बड़ी कंपनियों को हुआ, जो लगातार हमारे आपके बल पर मुनाफ़ा कमा रही हैं, इतनी बड़ी मातरा में, कॉर्परेट कर में कटौती, शायद ही दुनिया में कहीं की अगरिक का वह इतना बरबाद है कि दुनिया भर में भारत को पावर्टी का कैपिटल कहा जा रहा है, दुनिया भर में सबसे अधिक गरीब भारत में हैं, और इस मामले में हमने नाइजीरिया को भी पिछाड दिया है, वर्ल्ड पावर्टी क्लॉक की जो रिपोर्ट है, उ हमारी जो कुल आबादी है एक अरब 30 करोड का 6 फीसिदी लोग हैं जो भीशन रूप से गरीब हैं यानी 8.3 करोड लोग इतने गरीब हैं कि वे सब भुहमरी के कगार पर हैं। यह सब चीजें आज याद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि इस समय देश की अर्थविवस्था इन तमाम गरीबों के खिलाफ युद्ध करती नजर आ रही है। 116 देशों में से 101 नंबर पर है। भारत की 15.3 फीसदी आबादी अंडर नरिष्ट है। यानी भारत में सबसे बड़ी संख्या में वेव लोग हैं जो भूके पेट सोते हैं पूरी दुनिया का ग्राफ के हिसाब से। अब ये सारे तथ हैसा नहीं कि सिर्फ हमारे पास हैं या आपके पास हैं ये मोधी सरकार के पास हैं देश दुनिया के सामने हैं। को और भीशन भुकमरी की ओर धकेला जा रहा है। वह अभी तब जब वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट बता रही है कि 2020 से लेकर 22 तक जो भारती अर्थविवस्था उसकी सालाना वृद्धी 0.8 फीसदी है। यानि देश में जो विकास दर है वह बहुत कम इस्तर पर है। यहां पर हम सब जानते हैं जिसकी तस्दीक CMIE की रिपोर्ट भी करती है कि जनवरी से लेकर अप्रेल तक 20 साल और 24 साल के बेरोजगारों की संख्या 2 करोड से अधिक हो चुकी है और बेरोजगारी की जो दर है वह 42 फीसदी है। आपने सही कहा मोदी जी यहां कालखंड निश्चित तोर पर एतिहासिक है भारत जिस तेजी से मुसीबतों की ओर बढ़ रहा है गरीबी और भुक्मरी की ओर बढ़ रहा है और जिसमें जो आग लगी है महंगाई की उसने पूरे के पूरे लोकतंत्र को घेर के रखा हुआ आएए अब देखते हैं कि देश की सरकारें किस तरह से हमें आपको यानी पत्रकारों को देखती है मामला सीधे-सीधे जुड़ा हुआ है जार्खंड के एक्टिविस्ट पत्रकार बहुत ही जुझारु पत्रकार रुपेश कुमार सिंग की गिरफतारी से जिने 17 जुलाई को उनके घर से गिरफतार किया पुलिस जब उन्हें गिरफतार करने पहुची थी तब उन्होंने खाली सर्च वारेंट का जिखर किया था गिरफतार करने आई है गिरफतारी का वारेंट है इसके बारे में ना उन्होंने रुपेश को बताया ना उनके परिवार व जिस तरह से ground report रुपेश लगातार कर रहे थे जिस तरह से corporate loot जो जारकंड में चल रही थी आदिवासियों को जिस तरह से निशाने पे लिया जा रहा था उसका खुलासा कर रहे थे उसमें उनको निशाने पे लिया गिरफतारी हुई और उन्हें नकसली बताकर गिरफतार किय गया है जो धाराएं लगाई गई हैं यहां हम यह भी बताना चाहेंगे कि 2019 में भी उन्हें गिरफतार किया गया था यूए पी ए लगा उन पर और इसके बाद जब बाहर आए तो एक बहुत एहम खुलासा उन्होंने किया जिससे यह पता चला कि देश में जो सर्विलैंस कोफ्ट्वेर का इस्तमाल कर रहा है उसके निशाने पर भी रूपेश थे रूपेश पर भी और उनकी पत्नी पर भी निगरानी इंडियन स्टेट रख रहा था जिस तरह से रूपेश की गिरफतारी की गई उससे एक बात साफ हो गई है कि सच बरदाश करना किसी भी सरकार के लिए इस समय बहुत मुश्किल है इस समय 14 भारते पत्रकार जेल में हैं डेटेनर किये गए जिन में से अगर हम सिर्फ 2022 का हिसाब लें तो अब तक 8 मीडिया कर्मियों को गिरफतार किया गया यह लिस्ट बहुत लंबी है लेकिन यह लिस्ट जाननी समझनी पढ़नी बेह आने पे लिया गया अब देखिए 14 फरवरी को फहाद शाह को जो कश्मीर वाला ऑनलाइन मैगजीन के संपादक हैं उन्हें गिरफतार किया गया तो 15 मार्च को पंजाब केसरी के गौरफ बंसल को 30 मार्च को अजीत ओजहा दिग्विजे सिंग मनोज गुपता को बलिया से गिरफतार किया गया 17 अपरेल को अबदुल आला फैजल को 2011 में छपे उनके एक लेक के लिए कश्मीर में गिरफतार किया गया 20 जून को पटना में अगनी पत विरोध को कवर करने वाले चार पत्रकारों को गिरफतार किया डिटेन किया 26 जून को 30 सी तलवार जो पॉलिटि 22 जून को जूबेर को गिरफतार किया गया और जूबेर का मामला इस मामले में बहुत एतिहासिक है कि जिस तरह से उनको गिरफतार करने जेल के भीतर रखने के लिए तमाम तंत्र एक साथ मिले वह बताते हैं कि एक सच्चे निर्भीक पत्रकार से किस तरह से सरकारें डरती हैं साथ जुलाई को नोएडा पुलिस ने जी नियूस के रोहित रंजन को डीटेन किया सत्रा जुलाई को रूपेश ये जो पूरी की पूरी घटना क्रम है इसमें 2021 को अगर आप जोड़ लिजे तो सिर्फ 2021 में भारत के 24 पत्रकारों को या तो गिरफतार किया गया या डीटेन किया गया ये आकड़े अपने आप में बहुत कुछ कह रहे हैं और पूरी कहानी कह दे रहे हैं इनसे एक बात साफ है कि जब लोगतंत्र पर हर तरफ हमला हो रहा है ऐसे में लोगतंत्र में सच को कहने वाले लोगों पर किस तरह से बरबर, क्रूर, हमले हो रहे हैं और वे तमाम पत्रकार चाहे हो कश्मीर के हो या च्छतिसगड के हो या जारखंड के हो या फिर उत्तर प्रदेश के हो वे सब इसकी गिरफ्त में आ रहे हैं एक-एक करके कड़ी से कड़ी जुड रही है और निश्चित तोर पर इसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उ दोस्तों किस तरह से आदिवासियों को निशाने पे लिया जाता है और आदिवासि हों मुस्लिम हों या दलित सालो साल जेल में जिन्दगी बिताने के बाद अचानक जब निर्दोश करार दिये जाते हैं तो कितनी कम खबर उनके बारे में बनती है इसकी ताजा मिसाल यह वीडियो है यह तमाम लोग दोहजार सत्रह में गिरफतार किये गए च्छतिस गड़ के सुकमा जिले के बुरकापाल में जो नकसल हमला हुआ था उस हमले के आरोप में एक सो एकिस आदिवासियों को गिरफतार किया गया था तब से लेकर पांस साल तक यह तमाम लोग जेल में रहे जेल में रहने के बाद अदालत में पाया कि यह तमाम लोग निर्दोश हैं और इन्हें बाइज़त बड़ी कर दिया गया और इनकी जिन्दगी के पांस साल बस यूँ ही चले गए कोई दोशी नहीं पाया गया कि किन लोगों ने सिस्टम का कौन सा हिस्सा था जिस इसने 121 आदिवासियों को पांस साल तक जेल में कैद रहने दिया शायद यही हमारा तंत्र है और इस तंत्र की जो कुरूरता है वह महंगाई से लेकर जो हमारी बुनियादी हक है उन पर एक साथ यूही पढ़ रही है शुक्रिया